आज का episode Popular Front of India के ऊपर ताबड़तोड़ कार्रवाई पर है। क्या-क्या खुलासे हुए pfi के बारे में, उनके ऊपर 5 साल का बैन क्यों लगाया गया और pfi के बाद अगला नंबर किसका आ सकता है, यह समझने के लिए हमें शुरू करना पड़ेगा थोड़ा सा रिवाइंड बटन दबाकर। हमारे देश में काफी अरसे से गांधी जी का आदर सिर्फ टेक्स्ट बुक में ही रह गया है, वहां से भी हट जाएगा बहुत जल्दी। उनके बारे में लोग सच्चाई में, असलियत में क्या सोचते हैं वो हमें अक्सर व्हाट्सएप मैसेजेस में दिख जाता है। लेकिन गांधी जी के बारे में सबसे बड़ा जो फेक न्यूज है, सबसे बड़ा जो मिस इंफॉर्मेशन है, वो ये कि उनका जो नॉन वायलेंस का तरीका था, अहिंसा का जो तरीका था, वो विरोध का एक बहुत कमजोर, एक पैसिव, एक डिफेंसिव जरिया था। अब भाई जो शक्तिशाली होता है वो अहिंसा का सहारा थोड़ी ना लेता है, हैं? आज सैकड़ों ऐसे लोग हैं जो मानते हैं कि अहिंसा से ना तब कुछ हुआ था और ना अब कुछ होता है, इसीलिए तो आज बाहुबली इलेक्शन जीतते हैं और उनके बेटे लड़कियों को बाजार में बेचते हैं। और आजादी उसका क्या, वो तो हमें भीख में मिली थी। लेकिन ये जो आज के फ्लॉप ड्रामा क्वींस हैं, ये भूल जाते हैं कि अहिंसा के वजह से ही हमने अंग्रेजों के मुंह पे तमाचे पर तमाचे जड़े थे, और वो भी बहुत प्यार से, क्योंकि बिना मारे खुद मार खा के हमने अंग्रेजों को मजबूर कर दिया था कि हमारी आवाज उन्हें सुननी पड़ेगी और हमारी मांगे पूरी करनी पड़ेंगी सूनर देन लेटर। हां, हजारों जाने गईं, लाखों जेल में सड़े, लेकिन उनमें से सिर्फ कुछ ही थे जिन्होंने मर्सी पिटिशन लिखे, अंग्रेजों के साथ समझौता कर लिया। ओवरऑल भारत ने अहिंसा का रास्ता चुना, और अगर हिंसा का रास्ता चुना होता तो लाखों और जाने जाती। अंग्रेजों के पास जनरल डायरों और मशीन गनों की कमी नहीं थी। गांधी जी कहते थे, जुल्म और नाइंसाफी के सामने इंसान तीन चीजें कर सकता है। एक, बुजदिल वाला रास्ता, जो गलत है उसे मान लो, सब चंगा सी है कहो और सो जाओ। दूसरा, लड़ो, डट के मुकाबला करो, हथियार उठाओ। यह ऑप्शन खुद गांधी जी ऑप्शन 1 से बेहतर मानते थे, हथियार उठाने वाला भी। लेकिन जो तीसरा तरीका था वो था सबसे अच्छा और सबसे मुश्किल, लड़ो, भिड़ो, विरोध करो, सवाल उठाओ, लेकिन सिर्फ नॉन वायलेंस का सहारा लेकर। मुश्किल है, लेकिन लगता है Popular Front of India के लीडर्स और ना ही उनके मेंबर्स ने कभी गांधी जी को पढ़ा होगा, ना ही उन्हें समझा होगा। उन्होंने सोचा होगा, अरे शक्ति का प्रयोग से ही हमारी आवाज बुलंद होगी, हमारी मांगे पूरी होंगी। लेकिन जो रास्ता pfi ने अपनाया, जो संगति इस संगठन ने रखी, उसी के ऊपर खुद बहुत भारी पड़ गई। 22 सितंबर को देश भर में pfi के खिलाफ छापेमारी हुई, 109 मेंबर्स को nia ने हिरासत में लिया। 27 सितंबर को दूसरा नेशनल क्रैकडाउन हुआ, 7 राज्यों में इस बार 270 लोगों को हिरासत में लिया गया। 28 सितंबर को pfi और 8 फ्रंट ऑर्गेनाइजेशंस जैसे Campus Front of India, Rehab India Foundation, उन्हें यूएपीए के तहत अनलॉफुल एसोसिएशन का करार देकर 5 साल के लिए बैन कर दिया गया।
ऐसा क्यों किया गया? क्या यह वेंडेटा पॉलिटिक्स खेला जा रहा है या सच में pfi के खिलाफ ठोस सबूत मिले हैं सरकार को? आइए देखते हैं आरोप क्या है। देखिए, कुछ तो जेनेरिक आरोप हैं जिसके वजह से pfi ऑलरेडी एक सवाल के कटघरे में ऑलरेडी खड़ा था। उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, गुजरात, इन सरकारों ने होम मिनिस्ट्री को लिखकर बोला कि pfi पर बैन लगाओ क्योंकि यह पब्लिक ऑर्डर डिस्टर्ब कर रही है, लोगों को रेडिकलाइज करने की कोशिश कर रही है और देश को बांटने का कोशिश यहां चल रहा है। लेकिन अब आते हैं जो स्पेसिफिक एलिगेशंस हैं वायलेंस के लिए, और ये काफी संगीन आरोप हैं। अगर कोर्ट में साबित हो गए तो 5 नहीं 50 साल के लिए pfi ban हो जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स का मानना है कि कुछ pfi के founding member Student Islamic Movement of India SIMI के लीडर्स रह चुके हैं और इनके ताल्लुकात जमात उल मुजाहिदीन बांग्लादेश जेएमबी के साथ है, जो कि एक काफी कट्टर organisation है। वैसे सिमी और जेएमबी दोनों ही इलीगल ऑर्गेनाइजेशंस हैं। लेकिन सबसे संगीन आरोप कि pfi के तार global terror organisation Islamic State Iraq और ISIS सीरिया के साथ जुड़े हुए हैं। एमएचए का कम से कम दावा है कि pfi के काडर ISIS के लिए लड़ चुके हैं, मर चुके हैं और कुछ अरेस्ट भी हुए हैं। pfi पर खासा स्पॉटलाइट इसलिए भी है क्योंकि इनके काडर्स ने केरला, तमिलनाडु, कर्नाटका में एलिजिडली कई RSS और बीजेपी के वर्कर्स को बड़ी बेरहमी से मारा है, मार डाला है। उसके ऊपर है इकोनॉमिक ऑफेंसेस। pfi के ऊपर यह भी आरोप है कि इंडिया और फॉरेन से बहुत सारा पैसा हवाला चैनल्स के थ्रू लाया गया है इस organisation में क्रिमिनल एक्टिविटीज के लिए, इसकी कोई प्रॉपर अकाउंटिंग नहीं है। इसीलिए इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने मिसयूज ऑफ फंड्स का आरोप लगाते हुए pfi और रिहैब इंडिया फाउंडेशन का जो रजिस्ट्रेशन होता है अंडर सेक्शन 12A उसे कैंसिल कर दिया है। साथ ही साथ रेड्स के दौरान एजेंसीज का यह दावा है कि उन्हें इंक्रिमिनेटिंग एविडेंस मिला है, बॉम्ब बनाने के मैनुअल्स मिले हैं, Lawrence L H R A T handheld radio and navigation with GPS devices मिले हैं। और अगर ये सारी बातें कोर्ट में साबित हो जाती हैं या इनमें से कुछ भी बातें कोर्ट में साबित हो जाती हैं तो pfi के जो लीडर्स आज जेल के अंदर हैं उन्हें बाहर आने में काफी दिक्कत होगी। फिलहाल pfi के सारे अकाउंट्स और इमूवेबल प्रॉपर्टीज को सील कर दिया गया है और सरकार ने यह भी निर्देश दिया है कि सारे pfi के जो वेबसाइट्स हैं, सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, उन्हें टेक डाउन कर दिया जाए। pfi अब तक कहती आई है कि देखिए उनके मेंबर्स को जो अरेस्ट किया जा रहा है उन्हें डराने की कोशिश हो रही है और उनका हक होता है डेमोक्रेटिक प्रोटेस्ट करने का। सवाल यह है कि प्रोटेस्ट डेमोक्रेटिक था या नहीं था। pfi लेकिन कहती है कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने उनके खिलाफ एक विच हंट करके रखा है, जो कि कोई चौंका देने वाली बात नहीं है क्योंकि वो सवाल उठा रहे हैं, वो अपोज कर रहे हैं। लेकिन आज के बैन के बाद pfi के पास कोई खासा उपाय नहीं रह गया। अब उनको वापस सरकार के पास जाना पड़ेगा, कोर्ट के पास जाना पड़ेगा इस बैन को हटाने के लिए, जो कि अभी तो फिलहाल नामुमकिन है।
pfi को कोई पॉलिटिकल खासा सपोर्ट भी नहीं मिल रहा है। बीजेपी तो छोड़ो, congress ने भी इस बैन का स्वागत किया है। सभी पॉलिटिकल पार्टी मोस्टली pfi को शक की निगाहों से ही देखते हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि यह बैन काफी कड़ा रुख लिया है सरकार ने, लेकिन सूफी बरेलवी क्लेरिक्स ने तक कहा है कि ये बैन जो है कट्टरपंथी रोकने के लिए एक अच्छा कदम है, एक पॉजिटिव कदम है। pfi पर बैन लगने के तुरंत बाद ही केरला से congress एमपी के सुरेश ने सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि सिर्फ pfi क्यों, RSS पर भी बैन लगना चाहिए। उनके मुताबिक कोई भी संगठन जो कम्युनलिज्म फैलाता हो, चाहे वो मेजॉरिटी कम्युनिटी से हो माइनॉरिटी कम्युनिटी से हो, उन्हें बैन कर देना चाहिए। लालू यादव ने भी कटाक्ष लिया, कहा कि pfi के तरह सारी ऑर्गेनाइजेशंस पर बैन लगाओ जो नफरत फैलाती है हमारे देश पे। सबसे पहले शुरू करो RSS से। और RSS वैसे में भी पहले बैन हो चुकी है, और पहली बार बैन तो हमारे iron man of India Sardar Patel ने ही किया था RSS को। Bajrang Dal पर भी खासा निशाना साधा गया सोशल मीडिया पर। लोगों ने सोशल मीडिया पर यह याद दिलाया कि कैसे 2018 में सीआईए ने Bajrang Dal और वीएचपी को मिलिटेंट रिलीजियस आउटफिट बोला था, और कैसे 2008 में उड़ीसा और कर्नाटका में क्रिश्चियन चर्चेस में अटैक होने के बाद तब की सरकार ने Bajrang Dal को बैन करने का ऑलमोस्ट फैसला ले लिया था। लेकिन इतना बड़ा छापा, इतने सारे अरेस्ट, इतना सीरियस यूएपीए के अंडर बैन, अब बात निकली है दूर तक तो जाएगी। सरकार को और सरकारी एजेंसीज को अब जो अगला कदम है उसमें देरी नहीं करनी चाहिए। अगर आरोप टेरर के हैं तो केस जल्दी लाओ कोर्ट में। ये नहीं कि यूएपीए का केस है तो ठीक है, पड़े रहने दो, सड़ने दो, तारीख पर तारीख, तारीख पर तारीख। सालों से हमने ऐसे बहुत सारे और केसेस देखे हैं, भीमा कोरेगांव, उमर खालिद, वो केसेस सड़ गए हैं लेकिन कहीं आगे नहीं बढ़ रहे हैं, कहीं मैंने ब्रह्मांड की विशालता में वो कहीं केसेस खो गए हैं। क्योंकि अगर सच में देश को बांटने का, अराजकता फैलाने का, ISIS से हाथ मिलाने का कार्यक्रम था तो सजा लंबी होनी चाहिए और सजा तुरंत होनी चाहिए। और अगर नहीं करोगे ऐसा, अगर नहीं कोर्ट में लाओगे केस, अगर नहीं जल्दी चार्जशीट फाइल करोगे तो फिर इंटरनेशनल प्रेस में थू-थू होगी और फिर सरकार आग बबूला होगी, कहेगी देखिए हमें टारगेट किया जा रहा है। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी बहुत क्लियर है बॉस। अगर आप पॉलिटिकल ऑपोजिशन करना चाहते हो, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, उसे गांधी जी का रास्ता ही लेना पड़ेगा, अहिंसा का रास्ता लेना पड़ेगा, मार खाना पड़ेगा, लेकिन वही एक रास्ता है ऑफ पॉलिटिकल क्रिटिक। नहीं तो क्या होगा ना, अगर आप वायलेंस का रास्ता लेने लगोगे, पॉलिटिकल एवोल्यूशन नहीं होगा, पॉलिटिकल डेवोल्यूशन होगा। वायलेंस से कुछ होने वाला नहीं है, आपको शांतिपूर्वक ही चीजें करनी पड़ेंगी। कट्टरता प्लीज छोड़ दीजिए, चाहे आप मेजॉरिटी हो या माइनॉरिटी हो। और हां, सरकार पर भी प्रेशर आ सकता है कि भैया अगर एक को बैन किया है तो फिर दूसरा जो वही काम करता है उसको बैन करोगे या नहीं। तो यह बहुत इंटरेस्टिंग चीज होगा देखने का कि कोर्ट में क्या होता है और सरकार पब्लिकली क्या करती है।
नेता टाइप आधा काम मत करो। सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकॉन भी दबाओ।